वेल्कुम टो फ्रिक्चर दोसे चनल में आपका स्वागता दोस्तों आज की वीडियो का टोपिक है हमारा सोफा कम बैड की फिटिंग कैसे लगाई जाती है और उसका सैज कैसे कैसे लिया जाता है प्रोपर वीडियो आपने पूरी देखनी है और वीडियो जादा से जादा लोगों ने लाइक करनी है काफी आप लोगों के कमेंट आयते कि वीडियो हमें दिखाओ इसकी फिटिंग कैसे लगती है यह सोफा कम बैड की कमानी वाली जिसे हम फिटिंग बोलते हैं यह फिटिंग है हमारी और मैं इसको प्रोपर आपको फिट करके भी दिखाऊंगा इ स्ट्रेक्चर के जोंसे हमारे तीन पार्ट होते हैं पहले भार वाला पार्ट फिर सेकंड फर्स्ट सेकंड वाला अंदर वाला थर्ड वाला उसके अंदर वाला पहले मैं आपको फर्स्ट वाला दिखाता हूं जैसे हम पहले वाला पार्ट बनाते हैं फर्स्ट वाला उसका सेज क्या रहता है मैं आपको दिखाता हूं इसका जोंसा हमारा जोंसा यह भार-भार का सेज रहेगा वीडियो बड़े ध्यान से देखना फिर आप लोग कमेंट करोगे बड़े ध्यान से देखना वीडियो हो सकता है वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है बार-बार का जोंसा यहां तक हाइट हमारी 24 इंची है यानि कि दो फुट और यह वाली हमारी 27 इंची है यह हमने तीर इंची बड़ा कर रखा इसका और बक्ची मैं आपको पिलर की आप बताता हूं थोड़ा सागे इनको बोलेंगे जूम करके दिखाएंगे आप लोगों को यह जोंती हमारी पि यह क electr स्वां यह होगा हमारा इसका पिलर का ओपीषे भी मने फिलर ऐसी डे रख है और जो थी यह बनेख्राद करवा रखी है यह मैं और ची कर रखी है और वाक्वी मैं ने ऊपर यह चोड़ रखें तीन किया है जोंतीसरी मैं इनको चालिए जौन व सी यह मैंने जाली वह डिजैनिंग वैला आप अपने हिसाब से कर सकते इसको और जोंसी मोल्डिंग में यह मैंने लगा रखी है डेड़ इंची की मोल्डिंग है डेड़ पोली की मोल्डिंग है यह हत्ता इससे काफी मजबूत बन जाता है और दोस्तों इसकी जोंसी वुड बगार आप कोई भी इसकी में लगाऊगे पहले मेरी एक बात सोलना उसका सैज बिल्कुल सही आपने करना है यानि की गेज में से निकालना है अगर दो डेड़ की है तो इसको दो डेड़ का सैज प्रोपर रहना चाहिए अगर आपने सैज प्रोपर आपकी फिटिंग नहीं बैठेगी वह से नहीं चलेगा ठीक है अब मैं आपको दिखाऊंगा इसकी फिटिंग भी कैसे लगती है और जोंसा यह वाला पोशन है यसे मैंने आपको दिखाया है यह वाला इसके ओपर क्या होता है हमारा तकी आगे स्टेंड होता है यह तक या के स्टेंड होता यह मैंने दो बई एक ही लगक़ लगा रखी है यह जमीन से कितनी हमने चरण नी है!". यह 11 चो डिए जमीन से 11 चो डिन्हीं जोनसे मैंने पाहे चोड़े मैंने लकड़ आ बिए चैकी शोड़ा हुए और यह मैंने आ अगे से कितनी हटाके लगाई यह मैंrama आपको बता देता हूँ यह मैंने आगे 사 toxicity के लगाई ये साड़े 4 इंची पर आगेसे हटा के लगाई च्क मैं बाकि वह दिखाता हूं का दूसरा पांट मैं चाहता हूं वोर बता दिलना चाहता हूं कि यह मैं इस इसे में का बोल लिया तो आप इसको करने के लिए क्योंकि मैंने ठाली फाली छोड़िया पूरा भी ले ले सकते हो और इसके साथ पिर आपने क्यां प्सक्राइए larger data și तोandanYou उन्हें का करना एक भय एक आपने बटन 7 में लगा लेना है यह मैंने बटन लगा रึक स्लाइगा इस यह एक इंची के है। आंदर कुंसा इसकी मैं तो प्रोपर हाइट बतातह। इसकी हाइट कितनी रहती है जमीन से हमारा 12 सवा इंची की हमारे वील भी है इसके उन्दर यहंसे जिसके बनाते हैं जिसके इन सवा इंची के इधर से इपतातु हमने की प्लाही एक उसके ओपर तीन डीड़ की सब्सक्राइश्च को प्रेसी का प्लाहे नहीं tv कि लगा रखिए तो इधर की तटरब भी हमने तीन डीड़ की सब्सक्राइश अपनी कि लगा रखिए यह वली से जुन सब्सक्राइश रहे हैं और रहे Blood घणक अमने चवड़ा हूए फिकbelt आंध बंद्ड़ए ह्नुकर निकलता है तो नजर नहीं आता यह हमारी कमाँ अंद्री रह जाती है यह हमने इदर लगा रखे कि बखसा आपस में टकराए ना ठीक है इदर आप चाहे तो प्लास्टिकी गट्टी भी लगा सकते दोनों तरब कि बखसा आपस में टकराए नो अधर जाके दोस्ते इदर भी हमने क्या रखए दो एकी लगा रखे जिसके पर हमारा यह अम्हरा यह तरब बक्सा चलता है दूसरा बक्सा हमारा इपर सोरी इसके उपर चलता है इसके उपर क्या कर रहा है हमने टक दे रखें जब हम बक्से को इसके अंदर गुषाते हैं बक्सा यह नीचे आजेगा तो हमारा बक्सा जब हम खीचते हैं भार नहीं निकलता है कि इदर की तरफ देए इदर भी हमने बटन लगा रखा है यह यह बटन लगा रखा है इसके ओपर हमारा स्लाइड बक्सा होता है क्योंकि जब हम इसके अंदर डालते हैं बक्सा इदर से उधर की तरफ हमारा इदर से डलके नीचे आ जाता है तो यह सैज उससे जितना हमारा अंदर का हमने दोसुत है यह मैं आपको बता रहों यह मैंने साहीं अब यह नजरा रहों आफ यह देखिए यह हमारा 2 इंची है कि यह लखकड है हमने भार निकाल हुई है यह इसके ओपर हमारा वह चलेंगे वील चलेंगे यह हमने वील लगा रखे हैं ठीक है और इस दर से भी आपको दिखा जिता हूँ एक वार साइड से इदर से यह देखे हैं और यह हमारा 19 mm का बोर्ड है यानि कि आपने यहां से लेकर यह देखो यह हमारा 10 अपना पूने 11 इंची थिक है ना इसके नीचे हमने टुकडा लगा रहा रहा है जिसके पर वील हमारे ठीक हो है यह आसे दो वील आपने दो वील इदर हैं दो वील इस और पीछे की बैक शेड में आपने का करना यह तीन डेर की लगा देनी है जिससे तक्या बनाएंगे वो हमें एच इसका बंदर स्परता सब्सक्राइब कामानी इसका सब्सक्राइब को वाव है ठीक है यह आपने ना तो इससे साइज कम करना ना ज्यादा अगर ज्यादा आप करोगे बैक सेड में क्या होगा यह खुले करना नहीं और यह मैंने देखो यह ऐसे हमने बना रखे इसके ओपर क्या रख है मैंने चार एम्यम की डेड़ सूत की प्लाइल अपने फिट की हुई है उसके बाद यह कमानी के अंदर खाचा दे रख यह भी आपको मैं फिट करके दिखाऊंगा और इसका टेपर भी आपको देता हूं यह ऐसे है मैंने इसका फर्मा बनाया हुआ है क्योंकि ऐसे आपको साइज का पता नहीं लगेगा जब आपने तकिया बनाना हो यह देखो तकिया इस तरीके से बनाया हुआ है यह मने पीछे दो डेड़ की लगाई है मजबूती के लिए यह इधर भी और नीचे 6 mm की प्लाई है आप चाहोते हैं इसके ओपर 12 mm की प्लाई भी लगा से तो 12 mm की प्लाई से क्या होता है है वी हो जाता है यह देखाओ इधर रही है दोस्तों मैं इसको अब साहिज बता देता हूं आप बेशक क्योंकि ऐसे तो इस पर साहिज नहीं नज़र आएगा यह का क्र zagदड है तो एक इंची की टेपर आरी है आप यह मत सोचना चोड़ां साथ सूथ का यहां तक यहां तक यह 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 Watch disease अगर आपको दिक्कत हो यह इसका सहज है मैंने एक एक चीज आप भाईयों को बता दिए कि वह आपको दिक्कत नहीं आ पाएगी क्योंकि यह नाड़ी से नाड़ी को भी बताऊगे वह भी तकीया बना लेगा यह हमारा यह हो गया तो में क्या करेंगे इसकी हम ते इसकी कमानी तुमल पितनग पर उब ना फ्रंट की तरब से हमने यह लेना है पोने 22 लेना है पोने 22 के इदर से करना हमने राइट एंगल में निचान उतार लेना तो जितना नीचे कितना करना है जितना हमारा बोड है यह हमारा 19 mm का बोड है उतना हमने नीचे रखके हमने फिटिंग लगानी है और फिटिंग तो इस धंगा और ने आपके पास स्कायत आजएगी कमानी साइघा कत्ति अपक्ति में निकल जाएगी घए तो फिटिंग बड़े ध्यान से देखने और वीडियो को दोस्तौ लाइक कर देना लाइक में कमिमत रखा करो मेरे दोस्तों अब यह विजे सप्रिंग अगर कि याचिज पहले लगा लेते आगर फरीम की पति हम पहले लग लेत तो हमारा ये टाइट नहीं होना था क्योंकि अब इसमें अइसे जितने म Cash अब इसको च्थ सकते हो ठीक है अब हम इसको यहां लगाएंगे दोस्तों यह spring वाला जिससे हमारा यह portion को नीचे करना है कहीं आप कहीं उल्टी ऐसे करके नहीं लगाना है इसको पत्ती को नीचे करके लगाना ठीक है तो हम इसके इंदर स्क्रू कर सेंगे क्योंकि इदर डिल चलेगी नहीं जगा कम है थोड़ी सी तो हम क्या करेंगे इसके अंदर पहले मैंने होल कर दी है इसके अंदर दोस्तों यह आपने ठोक नहीं नहीं मैं आपको बार-बार कह रहा हूं नहीं तो शकैत आजए यह बद्धिनामी का काम हो जागा इसको अच्छी तरीके से टाइट कर देने यह देखेंए हमारी फिटिंग लग चुकी है इदर अधर अधर आज जो सब्सक्राइब दोस्तों यह दोखो यह फिटिंग हमारी लगी है पाइची इसका यह दखे यहां महीं पीजिता सब्सक्रास्यक्त करें फूर इसके इनदर गला करेंगे कि इसके अंदर फी चुरूंव हमने कसके लगाने नाकी तोके कित कि मुझ्げ कि यह इसके अपर दोंधा दोंसा इसके अपर कपड़ा चड़ेगा वह पती के ऐसे धकत जाएगा यह रहा ही इसे कपड़े बाद नहीं फिट होगा तकिये तकिये से पहले कपड़े से पहले ही हमारा फिट होगा इसके ओपर जो उनसा गद्दा आता है तीन इंची और चार इंची के इसके अंदर गद्दे लगते हैं इस चीज़ का भी ध्यान रखना है यह इसे यह फिटिंग मैं इधर मैंने बताई है पली तरग भी ऐसी फिट होगी कोई की वीडियो जादा लंबी बन जागी क्योंकि मैं आपको एक ही तरफ का प्रसीजर बता रहाएं दोस्तों कमानी की यह हमने तकिये की कमानी हमने लगा लिए दोनों तरफ की अब क्या करें की बड़े ध्यान से वीडियो देखना आप लोग भाईयोंने दोस्तों जोंसी हम यह गाइड लगाएंगे जिसे लोग करेंगे हमारा बक्सा ठीक है इसके अंदर हम पती डालेंगे यहां से खील डालेंगे और यहां से हमने कितना चोड़ना है पहले मैं इसको कस लेता हू और यह में होली जूसी पत्ति है जुस् intriguing की utiट हूइ यहमने इसके साथ लगानी है और यह हमने यहां करत को जनिए है इसको अब अराम से इसको कसना है यह कर देना है हो सकता है आपके आपके आपसे एक-दो बार में फीटिंग ना हो थोड़े वह तूपर नीचे करना प कि इसमे मिए यह कर द कि इए G tu आपि यह रिष्टा दिए है अब इसके अंदर क्या कि त्वपक्षा दालेंगे कोई कि ढूसी दूसरे वाली होती जिसमें यह गाईries लगती तक यह का ईए काटना परता है तौन चार्शाष्चता काटना को मिलेगी मैं बार बर बता रहा हूं यह मेरे पास मिलेगी अगर किसी भाई को चाहिए होगी तो मुझे बता देना आपको सामने उपर स्क्रीन पर नंबर नजर आ होंगे तो कॉंटेक्स कर लेना मुझसे और वीडियो को लाइक करो शेर करो जादा जादा कि और कारपेंटर भाई कोई पसाओ तो इसके काम भी वीडियो आए दोस्तों यह वाली हमारी लकड का रोल पता क्या है यह इतनी पीशे क्यों लगी है यह जोंसे हमारे वील लगे पोड़ेंगे और कमानि का लोग लगएंगे वह सकता लोक आपको ना भी नजर आए बड़ा असान नहीं तरीका उसमें का काना हमने पत्ती बसानी है और कील डाल देनी है को कि उधर की तरफ हंदेरा मैं आपको तरीका फिर भी एक बार बता देता हूं ऐसे करेंगे बक्से को ठाके हम अंदर लेके जाएंगे यह बक्से क अब हमारा लोक लग गया अब हम पर्ली तरफ का भी लोक लगाएंगे अब मैं आपको इसको थोड़ सा खीच के दिखाता हूं अपलाई करके दिखाते हैं फिर हम इसका दूसरे बक्से का भी दिखाएंगे आपको यह देखिए अब तो जब से इसमें लोक आजएगा यह वाला बक्सा आजएगा तो जिए पीछे नहीं जाएगा यह देखिए यह बिलकूल सास में ऐसे बराबर आजएगा जब जब यह देखिए अपने अपने सप्रिंग का मतलब यह देखिए तो जु mi sa gator एगा इसके ओपर हमारा 13 इंची का घड़ा आईगा entities आएगा तो इसके ओपर तीटीऊ को पहले दिखाएते तो तो इसलिए डालते हैं क्योंकि पती हमारी खोलना जाए तो अब हम कील डाल रहे हैं बहुत ज्यादा असान है यह फिटिंग लगानी कोई दिक्कत अगर आपने वीडियो पूरी अच्छी तरीके से देख लोगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी बार-बार आप लोग यह देखिए दोस्तों यह इसमें सप्रिंग में इतना है यह अपने आप ज्यादा चले ज्यादा पीछे यह देखिए अब हम इसका यह वाला बक्सा आपको डाल के दिखाएंगे यह वाला बक्सा हमारा कैसे बनेगा दोस्तों यह वाला हमारा बक्सा बनेगा यह हमारा पा बख्षे को वो भी मैं आपको साहिज बताऊंगा यह जोंसा मेरा साहिज है इसके अंदर प्रोपर है यह सब्सक्रेंगी है वह हमारा जोंसा जी हमने बख्षा बनाया यह हमारा साथ धिंची जी अवपर 12ड लगाई है यह हमारा अपना कितर द्यार हो गया साथ फिर और नीचे भी हमने यह लोहे का पीछे बैरिंग लगाया हुए जैसे यह बैरिंग आपको नजर आ रहा होगा और जोंसी इसकी यहां से लेकर यहां तक इसकी बक्से की लंबाई है यह है हमारी 29 इंची का है और 29 के अंदर क्या किया है हमने यह वाला जोंसा हमने बोड त्यार किया है यह वाला आपको जैसे नजर आ रहा होगा यह वाला बोर्द है हमारा सबीट उसको टक दे दिए यहां पर बोर्ड को हमने इसको टक दे रखा यह देख। यह देखिए अम्ने बॉर्ड को टक दे दिया है साड़े चार इंची एक टक देके और पांग चुर के कि रीब हम लगकड के एक्स्ट्रा लगका लगाकर लगाके अब निकाल दिया है और जुनसा पीछे वाला जुनसा आमने रख है यह शब दो इंची गार नीचे 6 यह मैंने ले रखा है कम से कम साथ सूथ के करीब आगे से मोटा पीछे से जीरू है जो बक्सा जब अंदर जाता है तो अंदर जाता लोक हो जाता है यह मण आपको दिखाऊंगा कैसे हम लोक करते हैं आप यान उधर मैंने 500 बढ़ा रखी इदर भार की तरफ दर प्झेश्चर जसके था यह ते मैंने bян यहां अब हो यह उलगा लाज को उसमार हो जाएगा अब एसको यहां निग्कालेंगे हम लोग बक्से बार ये तो इसको बार निकालो अब देखो दोस्तों इसके अंदर क्या सोफा कम बैड में क्या है जूंसा मैं दिवान कम बनातों वीडियो को कि वह खुदी बक्से इतने भारी होते हैं उसको लोक लगाने की जूर तो नहीं पड़ती अपने इसके अंदर क्या लोक लग गया जैसे मैंने दिखाया था इसको कभी भी उठाएंगे ऐसे कभी नहीं निकलेगा हलका सामने इसको पुष करना उपर की तरव यह दो यह किया यह निकलाया बाहर अगया पूरा पक्साव कि जब अंदर करना इसको इसको करने अग्या दोने तरव यह देखिए और जितना हमारा यह सहज है हमने यह इदर से कर लेना दो तीन से उतके रूफ एक वर में बोलता हूं आपको नजदीक से दिखाते हैं हमने कितना लूज करता है यह देखिए दोस्तों सामने इसका फ्रंट का मथा लगा रखा है उसके ओपर क्या कर रखा हमने यह आप आदी इंची की देख रहे हो यह मोल्डिंग लग रखा है और यह देखिए मैं आपको दिखाता हूं और जोंसा इसके हमने यह सेंटर में हमने स्रमैके की पट्टी लगा रखिए यह आम तोर पर आपने देखा भी होगा जैसे दिवान कम बैड में मैं लगाता हूं इसको दोस्तों अगर लेना होगा तो इसको कहते हैं बोल रि uit को देखे आपने इसकी वीडियो देखिए क्योंकि मैंने इसको बंते हुए कि नहीं बंपटाई Scout अगर जाते हो तो आपने कमेंट बोक्स में जारा जारा बताना मुझे कमेंट करके गया देखना चाते हो दोस्तों जे आपको वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करना सुस्क्राइब करते हैं साथ में बेल आइकन को बटन दबाने के पार ओल का जुरूर बटन दबा लेना जिससे आने वाली नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी और दोस्तों एक अच्छी लगी तो मैं इसकी कंप्लीट की भी वीडियो डालूँगा